डियर एवरीवन, मैं सुनीता सिंह स्वागत करती हूँ आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और अभी अपने क्लास में करेंगे chapter class 11 chemistry chapter 2 structure of atom से electronic configuration. ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग electronic configuration जानेंगे कि कितने तरीके से लिखा जा सकता है। Electronic configuration आपने नाइन टेंथ से भी पढ़ा हुआ है, ऐसा नहीं है कि आपने पढ़ा नहीं है, लेकिन आज आप बेसिक समझेंगे कि किस तरीके से सही से बनाया जाता है, कितने तरीके से बनाया जा सकता है। और आप जब सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं ना, तो उस टाइम बुक में डिफरेंट डिफरेंट वेज में लिखा रहता है electronic configuration, तो उस टाइम आप फंस जाते हैं कि कैसे electronic configuration लिखा गया है। तो उसके लिए क्या करना होगा हम लोगों को, हम लोग क्या करेंगे कि सीखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट तरीका क्या है electronic configuration लिखने का। ठीक है ना, तो देखिए यहाँ पे आप स्टार्ट करेंगे, देखेंगे और समझेंगे कि क्या है electronic configuration और कितने प्रकार से लिखा जा सकता है। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने ग्रुप में शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए बच्चों, और सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को विद बेल आइकन, ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। Electronic configuration का मतलब होता है कि वैसा रूल या वैसा अरेंजमेंट जिसके माध्यम से आप क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को ऑर्बिट में या फिर सबसेल में या ऑर्बिटल्स में सजाते हैं, फिल करते हैं। That is called electronic configuration. Arrangement of electrons in different orbit, subshell और ऑर्बिटल्स कॉल्ड electronic configuration. ठीक है, और इसको लिखने के डिफरेंट डिफरेंट वेज होते हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट वे है वो है सबसेल वाइज, ऑर्बिटल वाइज और एक होता है inert gas wise. ठीक है, तो ये तीनों आप अभी पढ़ेंगे। तो देखिए सबसेल वाइज जो है उसको Aufbau Principle के अंदर पढ़ते हैं, यानी कि ये जो सबसेल वाइज पढ़ेंगे जब हम लोग, तो उसमें Aufbau Principle भी पढ़ लेंगे और साथ ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है ये भी जान लीजिए, और साथ ही साथ कि सबसेल वाइज जो electronic configuration है वो मतलब किस रूल को फॉलो करता है, तो इनके रूल को ही फॉलो करता है। ऑर्बिटल वाइज जब आप सीखेंगे तो वो हुंड्स रूल को फॉलो करता है, और inert gas wise और inert gas wise आपको सिखाया जाएगा कि किस रूल को कैसे फॉलो करेगा। ठीक है, तो हुंड्स रूल पे मैंने पूरा सेपरेट वीडियो दिया है, लिंक आई बटन पे आपको दिखेगा, वहां से आप देख लें। हुंड्स रूल से रिलेटेड जितनी भी बातें थी मैंने उसमें पढ़ा दी हैं एक ही जगह पे इकट्ठा करके, ताकि आप लोगों को कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो चलिए सबसे पहला देखते हैं सबसेल वाइज क्या होता है। तो देखिए सबसेल वाइज मतलब एसपीडीएफ, जब मैंने आपको एटॉमिक ये क्वांटम नंबर पढ़ाया था उस टाइम बताया था कि सबसेल किसे कहते हैं, एसपीडीएफ को बोलते हैं सबसेल। तो सबसेल वाइज electronic configuration में कौन आएगा, सबसेल आएगा। तो Aufbau Principle क्या कहता है जानिए। Aufbau जो है एक कॉमन वर्ड है जिसका जर्मन मीनिंग होता है, जैसे कॉमन वर्ड है, जर्मन मीनिंग इसका आप लिख सकते हैं, आपके बुक में भी दे रखा है NCERT बुक में। जर्मन मीनिंग है फिलिंग अप या बिल्डिंग अप, यानी कि फिलिंग अप इलेक्ट्रॉन का भरना, कैसे भरेगा electron, that is your Aufbau principle. तो बस इसका प्रिंसिपल लिखने अगर टू मार्क्स में आता है तो आपको ये लिखना होगा, इतना सा लिख दिया, उसके बाद आप डेफिनेशन इस तरह से लिखोगे, according to this principle a subshell of lowest energy is filled with electron first than the subshell of higher energy. यानी कि पहले बस इतना से याद रखिए कि subshell of lowest energy fill होगा पहले और तब जाके हायर एनर्जी वाला भरेगा। पहले लोएस्ट एनर्जी वाला सबसेल में इलेक्ट्रॉन फिल होगा, बचेगा, तब उसके आगे हाईएस्ट में जाएगा। और इन्होंने एक अपना एक डायग्राम भी दिया एनर्जी फिलिंग का, जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। ट्रिक हमेशा हर जगह काम नहीं आती है बच्चों, ट्रिक बहुत अच्छी चीज़ है, ट्रिक पढ़ा कीजिए आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ट्रिक के साथ साथ ही उसका जो बेसिक बात है, जो उसका मतलब मेन बात है, उसको जरूर से पढ़ा कीजिए। और आप देखते हैं कि आप वो क्या, जो आपबो ने कहा वो आपने समझ लिया, अब आप वो कैसे इलेक्ट्रॉन फिलिंग बताते हैं वो हम लोग देखेंगे। तो देखिए आपबो एनर्जी डायग्राम, मैं इसे अपने कैमरा को ऑफ करके नहीं बना रही हूँ, इसलिए क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे बच्चों को बन आपबो डायग्राम बनाने में ही प्रॉब्लम आती है, क्लासरूम के अंदर ऐसा देखने को मिलता है। तो इस वजह से यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग देखेंगे, मैं बनाऊंगी, आप ध्यान से ऑब्जर्व करना कि क्या करना होता है, कैसे बनाना होता है, ताकि आप अगर कभी कब ऐसा होगा कि क्वेश्चन मान लो electronic configuration का क्वेश्चन फाइव मार्क्स का आ गया, तो उस समय आपका गलत नहीं हो, उसके लिए आप क्या करते हैं, रफली आप एक डायग्राम बना लेते हैं, देन आफ्टर आप बनाते हैं तो आपका गलत नहीं होता है, ठीक है। तो चलिए क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको सिखा रही हूँ, ध्यान से समझना बच्चा लोग। देखो एंड जैसे क्या करना है, सबसे पहले वन एस ऐसे लिखना, जैसे थोड़ा सा स्पेस ले लेके लिखना, वन एस लिखा, फिर आप इसी के जस्ट नीचे टू एस लिखोगे और जस्ट इसके बगल में टू पी लिखोगे, ठीक है, इसको घेरते जाओ। फिर इस एस एस के नीचे एस एस लिखेंगे और पी वाले के नीचे पी लिखेंगे, और थ्री आ गया तो थ्री का डी भी आ जाएगा। उसके बाद आप उसी तरीके से फोर एस लिखेंगे, फोर पी लिखेंगे, फोर डी लिखेंगे और फोर एफ भी आ जाएगा अब, ठीक है। और इसको राउंड कर दें, थोड़ा सा मतलब राउंड नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होता, लेकिन थोड़ा सा दिखता है ठीक ठाक, लगता है भागेगा नहीं इधर उधर, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, फाइव एस लिखेंगे, फिर फाइव पी लिखेंगे, फाइव डी लिखेंगे, फाइव एफ लिखेंगे, हाँ। उसके बाद फिर सिक्स एस लिखिए और सिक्स पी लिखिए, सिक्स डी लिखिए, सिक्स एफ लिखिए। और यहाँ देखिए जी तक नहीं पहुंचा जा रहा है, इसलिए क्योंकि क्योंकि जी का अभी जरूरत आया नहीं है, वैसा एलिमेंट का इजाद अभी हुआ नहीं है, इसलिए यहाँ पे इतना ही रखेंगे। अब इसको देखिए ध्यान से, ये जो वन टू थ्री फोर है ना, ये आपका ऑर्बिट नंबर है। एस तो सबसेल हो गया, और ये two two three three four four five five क्या है, तो वो ऑर्बिट का नंबर, यानी एन बराबर वन, एन बराबर टू, एन बराबर थ्री, एन बराबर यहाँ पे फोर लिखेंगे आप, यानी ये क्या है, स्मॉल एन मैंने आपको कई बार पढ़ाया है कि स्मॉल एन जो होता है और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है और जो कि ऑर्बिट नंबर को बताता है, एन बराबर सिक्स। यहाँ तो आपने कर लिया। अब आप इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे तो ये जो आप देखिए एनर्जी का जो यहाँ पे है आपका लेवल कैसा होगा, पहले इलेक्ट्रॉन इसमें जाएगा यानी कि इसका सबसे लोएस्ट एनर्जी होगा। क्या पढ़ाया गया कि सबसे पहले लोएस्ट में जाएगा, उसके बाद फिल होगा कर एक एक करके हायर में। तो आप क्या करेंगे, एनर्जी का आपका क्या लेवल होगा, इस तरीके से जाएगा एनर्जी इंक्रीजिंग, एनर्जी इंक्रीजिंग ऐसे जाएगा, ठीक है। एनर्जी ध्यान रखिएगा, जैसे आप बनाएंगे वैसे, कोई बच्चा अगर नीचे से ऊपर की ओर बनाएगा तो वो वैसे समझेगा। आपको ध्यान सिर्फ यही रखना है कि लोएस्ट से हाईएस्ट की ओर इलेक्ट्रॉन का फीलिंग होगा, इलेक्ट्रॉन का फीलिंग होगा, बस इतना ही ध्यान रखिएगा। हाँ, उसके बाद आपको क्या करना है, अब यहाँ देखिए इलेक्ट्रॉन पहले इसमें जाएगा, वन एस में जाएगा, ठीक है। वन एस से बच गया इलेक्ट्रॉन तो फिर आपका किसमें जाएगा, तो फिर आपका जाएगा टू एस में, ठीक है, टू एस में जाएगा, चला गया टू एस में। टू एस से बच गया इलेक्ट्रॉन तब फिर जाता है किसमें, टू पी में, ठीक है। टू पी से बच गया तब जाएगा थ्री एस में, ठीक है ना। तो यहाँ से आप इस तरीके से बना सकते हैं। देखिए ऐसे इलेक्ट्रॉन फिलिंग होता है, ऐसे गया इलेक्ट्रॉन, फिर बचा हुआ इलेक्ट्रॉन इसमें आ गया, यहाँ से जो बच गया आपका इलेक्ट्रॉन वो ऐसे चला गया, ठीक है। तो कैसे गया, यहाँ से बचा हुआ इलेक्ट्रॉन टू पी में गया, फिर थ्री एस में गया, ठीक है। अब थ्री एस से बचेगा तो वो थ्री पी में जाएगा, समझ रहे हैं आप, थ्री पी में जा रहा है। इतना टाइम नहीं लगेगा आपको, सिर्फ सिखाने में इतना वक्त लगता है, तुरंत बन जाता है। फोर एस है, फोर पी, फोर एस में चला गया। तो अब यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन बचा वो गया किसमें, ऐसे थ्री पी में, फोर एस में। फोर एस से बचा हुआ इलेक्ट्रॉन अब किसमें जाएगा, थ्री डी में जाएगा, उससे बचेगा तो फोर पी में जाएगा, उससे बचेगा तो फाइव एस में जाएगा, ठीक है। और आप इसको ऐसे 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 कर देंगे, ठीक है, है ना। उसके बाद फाइव एस से बचा हुआ इलेक्ट्रॉन जाएगा फोर डी में, फिर फाइव पी में, फिर सिक्स एस में, ठीक है। तो इस तरीके से इलेक्ट्रॉन का फिलिंग होता चला जाता है और ये आप इसको ऐसे ज्वाइंट कर देंगे, ठीक है। आप समझ रहे हैं कि यहाँ से जो बचा फाइव एस के बाद इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, फोर डी में जाएगा। अगर बच गया तो फोर डी में जाएगा, फिर फाइव पी में जाएगा, सिक्स एस में जाएगा। उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन बचेगा वो फोर एफ में पहले जाएगा, फिर फाइव डी में जाएगा, फिर सिक्स पी में जाएगा, और यहाँ सेवन एस रहता तो सेवन में चला जाता। बात आ रही समझ में आके? तो यहाँ से इस तरीके से आप डायग्राम को फॉलो करते हैं कि ऐसे, ठीक है।
इस तरीके से इलेक्ट्रॉन गया, ठीक है, ऐसे इलेक्ट्रॉन आ रहा है, इस तरीके से इलेक्ट्रॉन गया। उसके बाद यहाँ पे अगर सेवन एस लिख दिया जाए, सेवन एस में गया तो फिर आपका बचा हुआ इलेक्ट्रॉन फाइव फाइव एफ में जाएगा, फिर सिक्स डी में जाएगा, उसी तरह से पी में जाएगा और सो ऑन होता चला जाता है। तो उतना का नीड नहीं पड़ता है हम लोग को, इतना ही में हम लोगों का काम हो जाता है। बात आ रही समझ में? ज़्यादा का दिक्कत नहीं होता है, ठीक है ना, इतना ही पे काम हो जाएगा। तो ये आपने बनाना सीख लिया। और देखिए आप इसको अगर फटाक से वाली बात करते हैं कि फटाक से कैसे बनाया जाता है, देखिए कैसे बनाएंगे। सबसे पहला क्या किया, वन एस बना लिया छोटा सा, देखिए फटाक से टू पी, कोई बताता नहीं है बच्चों, आप तो देखिए ऐसे करके मतलब कैसे आप तेजी से काम कर सकते हो। Four S, four P, four D, four F कर लिया ना। अब इलेक्ट्रॉन भरो, इसमें गया, फिर बचा हुआ इसमें गया, इसमें ऐसे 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 ऐसे, फिर डी में गया, इसमें गया, इसमें गया, ऐसे गया, ऐसे गया, बस हो गया। बस ये तो आप समझ ही रहे हो ना कि इलेक्ट्रॉन मतलब आपको ये तो सिखाई दिया है कि इसमें गया फिर इसमें जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे इलेक्ट्रॉन जाएगा। एरो बता रहा है कि इसमें गया, इसमें तब बचेगा तो इसमें जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप रफली अपना एग्जामिनेशन के अंदर बना लोगे और फटाक से सही बना लोगे। तो यहाँ पे जब आपने ये सीख लिया तो electronic configuration आप थोड़ा सा लिख लेते हैं एक दो एलिमेंट का। मान लीजिए सबसे छोटा आप पहले लेंगे मैग्नीशियम, अगर आप लेते हैं तो मैग्नीशियम का ट्वेल्व होता है, तो लिखना शुरू करेंगे। पहले वन एस में इलेक्ट्रॉन जाएगा, वन एस टू, क्योंकि आपको पता है एस में दो इलेक्ट्रॉन होता है मैक्सिमम, बताया हुआ है। पी में छः होता है और डी में दस होता है, एफ में फोर्टीन होता है। तो यहाँ देखिए वन एस टू, फिर आता है बारी किसका, टू एस का, तो टू एस टू हो जाएगा। फिर बारी टू पी का, तो टू पी सिक्स हो गया, तो यहाँ तक में दस हो गया। अब दो इलेक्ट्रॉन और भरना है जो कि थ्री एस में जाएगा और थ्री एस टू हो जाएगा। तो ये आपका हो गया क्या, मैग्नीशियम का, ठीक है। उसी तरीके से आप किसी और का भी ले सकते हैं। मान लीजिए पी वाले में चलिए, पी एल्यूमिनियम का अगर आप लेंगे तो क्या हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा एल्यूमिनियम का। तो इतना तक तो सेम चलेगा, one S two, two S two, two P six, three S two. उसके बाद थ्री एस के बाद बचा हुआ इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, थ्री पी में जाएगा। तो आप क्या करेंगे, थ्री पी वन लिख देंगे, हो गया। उसी तरह से आप जब ट्रांजिशन मेटल के अंदर एंट्री होती है आपकी, तो मान लीजिए सबसे पहले आप स्कैंडियम का लिखिए। स्कैंडियम कितना होता है, ट्वेंटी हो, ट्वेंटी वन होता है। इससे पहले लिखिए कैल्शियम का लिखिए, उससे कुछ समझाना है आपको। कैल्शियम का लिखिए ट्वेंटी हो गया, तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P, देखिए यहाँ तक में अभी बारह हुआ है, थ्री पी सिक्स, यहाँ पे कितना हो गया, अट्ठारह हो गया, ठीक है ना। तो अट्ठारह, अब दो इलेक्ट्रॉन जो बचा है वो किस में जाएगा, थ्री पी के बाद कहाँ जाना है इलेक्ट्रॉन को, फोर एस में जाना है, तो फोर एस टू। तो यहाँ तक कैल्शियम का हो जाता है ट्वेंटी, ठीक है। अब बारी आती है स्कैंडियम ट्वेंटी वन की। तो आप देखेंगे कि यहाँ तक तो आपका हो गया फोर एस टू तक ट्वेंटी, तो लिख लीजिए फटाक से two S two, two p six, three s two, बहुत काम करता है। ट्रांजिशन मेटल पढ़ेंगे उस समय भी काम करेगा, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड आप पढ़ेंगे उस समय भी ये बहुत यूजफुल होगा। फोर एस में इलेक्ट्रॉन जाने के बाद बच गया तो कहाँ जाता है, थ्री डी में जाता है, तो थ्री डी आ जाएगा और बचा हुआ एक इलेक्ट्रॉन इसमें चला जाएगा। बात आ गई समझ में? तो इस तरीके से होता चला जाता है, ठीक है। तो अब जितना इलेक्ट्रॉन अब आएगा वो डी में जाते चलता जाएगा और डी जब भर जाएगा, डी से इलेक्ट्रॉन बचेगा, तब फिर आप किसमें जाएंगे, फोर पी में लेके जाएंगे। फोर पी से बच जाएगा तो फाइव एस में भी जाएंगे, ठीक है, ऐसे सीक्वेंस में जाएंगे। तो आपको ट्रांजिशन मेटल तक ही बहुत, मतलब जैसे आपके सिलेबस के अंदर ट्रांजिशन मेटल से आगे नहीं जाना है आपको, तो ये चीज़ आपका हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे अब साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि एक्सेप्शन भी पढ़ लें कि एक्सेप्शन क्या है इसका। तो एक्सेप्शन मैंने नंबर ऑफ टाइम्स आपको पढ़ाया है, फिर भी बता देती हूँ। एक्सेप्शन इसका सिर्फ इतना है कि देखिए एक्सेप्शन क्रोमियम और कॉपर है बस, और कोई नहीं है इसका एक्सेप्शन, ठीक है। तो देखिए क्रोमियम और कॉपर का एक्सेप्शन क्या है, क्रोमियम ट्वेंटी ट्वेंटी फोर होता है जब आप इसका लिखते हैं कॉन्फ़िगरेशन, तो होता है one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two तक तो ट्वेंटी हो गया ना। अब आप क्या करेंगे, ट्वेंटी तो थ्री डी फोर लिखेंगे ना, ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है। तो ये बस यहीं पे आपका ऑफबो के अकॉर्डिंग होता यही है कि ऐसे भरना चाहिए, लेकिन ये चीज़ सही नहीं होता है। इसके लिए क्या होता है कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके इसमें जाएगा और ये कन्वर्ट हो जाएगा। ये ये जो सारा चीज़ आप देख रहे हैं ये सिमिलरली उतारना है और four s one three d five हो जाता है। तो ये जो आप देखें कि एक इलेक्ट्रॉन जंप कराया गया इस तरीके से, ये क्या होता है, ये हुंड्स रूल है, हुंड्स रूल ऑफ स्टेबिलिटी है ना। हुंड्स रूल आपको पढ़ाया है, उसमें भी उस उस वीडियो में भी मैंने ये एग्जाम्पल आपको दिया है। ये किसके कारण हुआ, हुंड्स रूल के कारण हुआ। उसी तरह से क्या होता है कॉपर, बस याद कर लीजिए इन दोनों को, ये एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी आ जाता है इसके अंदर ऐसा करने से। तो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, three d nine आप लिखते हैं। तो ये अब क्या है, ये पार्शियली फील्ड होने के कारण स्टेबल नहीं होता है, तो एक इलेक्ट्रॉन ये इसको जंप करा के दे देगा तो हो जाएगा फोर एस वन, ये हो गया हाफ फील्ड यानी आधा भरा। दो इलेक्ट्रॉन उसका मैक्सिमम कैपेसिटी है तो आधा उसका कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। दस इलेक्ट्रॉन इसका मैक्सिमम कैपेसिटी है, इसका आधा कितना हो जाएगा, थ्री डी फाइव हो जाता है। यहाँ पे जो बताया था आपको, तो यहाँ पे डी टेन हो गया, तो फुल फिल हो गया, ये हाफ फिल हो गया। तो हुंसु साहब कहते हैं कि कोई भी ऑर्बिटल हाफ फील्ड हो या फुल फील्ड हो तो ज्यादा स्टेबल होता है देन अदर फील्ड ऑर्बिटल, ठीक है, ये उनका रूल है। तो ये किसके कारण हुआ, ये हुंड्स रूल के कारण हुआ। बात आ गई समझ में। तो ये एक्सेप्शन था किनका, आप वो साहब का बस, और कहीं कोई लोचा नहीं है आपके, बस इसी जहाँ क्रोमियम है, क्रोमियम के नीचे का जो एलिमेंट है और कॉपर है, कॉपर के नीचे का एलिमेंट, उसके साथ ये चलता है। तो आपके सिलेबस के अंदर क्रोमियम और कॉपर है, इस पे प्रैक्टिस आप रखें। कभी भी देगा आपके एग्जामिनेशन में तो गलत करके नहीं आइएगा, अगर आप ये लिख के छोड़ देंगे तो मार्क्स आपका काट लेगा और फिर हम मतलब फिर कोई प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली नहीं है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हो गया हम लोग का सबसेल वाइज। अब हम लोग देखेंगे ऑर्बिटल वाइज क्या होता है, ठीक है। तो चलिए ये जो आपका है ऑर्बिटल वाइज electronic configuration, वो हुंड्स रूल पर डिपेंड करता है। और हुंड्स रूल कहता है कि से orbital of same subshell are filled with electrons first singly in one direction and then pairing pairing will be started in in opposite direction, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा कि हुंड्स रूल यही कहता है कि ऑर्बिटल ऑफ सेम सबसेल है तो वो क्या करेगा, पहले सिंगली फील्ड होगा और तब आपका पेयरिंग स्टार्ट होगा इन अपोजिट डायरेक्शन, ठीक है। तो मतलब एक पहले इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में जाएगा और भरेगा तब पेयरिंग स्टार्ट होगा। जैसे कहने का मतलब ये हुआ कि देखिए ऑर्बिटल वाइज मान लीजिए ऐसा है कि आ, मान लीजिए आपने अभी मैग्नीशियम का लिखा, मैग्नीशियम ट्वेल्व है तो क्या हो गया one s two, two s two, two p six, three s two. तो ये यही रूल कहता है कि जैसे आप मान लीजिए यहाँ पे वन एस है तो वन एस में दो इलेक्ट्रॉन है तो पहले एक भरा फिर पेयरिंग हुआ, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन है तो एक भरा फिर पेयरिंग हुआ, टू पी में जैसे छः इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ तो छः है तो चलिए ठीक है छः है तो ऐसा किया आपने एक पहले भरा, यही यही करा है कि पहले सिंगली फील्ड कीजिए in one direction और then pairing will be started in opposite direction. अब बच गया इलेक्ट्रॉन तो पेयरिंग स्टार्ट हो गया, पेयरिंग कर दिया। उसी तरह से थ्री एस में एक इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन। अब यहाँ पे आप एक काम करें, आप किसी आ, ऐसे वाले को लें ना जिसको कि जिसमें हाँ चलिए फ्लोरीन को लीजिए, फ्लोरीन का कितना होता है नाइन होता है, तो देखिए one s two, two s two, two p five हो गया, नौ हो गया ना। अब आप क्या करेंगे तो देखिए यहाँ पे कैसे है, एक इलेक्ट्रॉन इसमें हो गया, एक इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन, इसमें तो दिख रहा था। टू पी के लिए तीन ऑर्बिटल आप बनाएंगे। अब ये आप सोच रहे होंगे कि मैम आपने ये तो बताया नहीं कि टू पी के लिए तीन ऑर्बिटल बनता है, तो मैं आपको पढ़ा तो सीक्वेंस से रही हूँ ना बच्चों। एटॉमिक जब मैंने आपको पढ़ाया था क्वांटम नंबर, वहां पे बताया है आपको कि पी सबसेल के लिए तीन ऑर्बिटल बनता है, एस सबसेल के लिए एक ऑर्बिटल बनता है, डी सबसेल के लिए पांच ऑर्बिटल बनता है और एफ के लिए सात बनता सात बनता है, ठीक है। जस्ट इलेक्ट्रॉन का ये आधा कर दीजिए, दस इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम तो पांच ऑर्बिटल बनता है, डी का ऐसे होता है। यहाँ पे चलिए तो पी में आप क्या करेंगे कि इलेक्ट्रॉन डालिए, देखिए तो सिंगली फील्ड कीजिए एक दो तीन, अब दो इलेक्ट्रॉन बचा है तो अब ऐसा नहीं कि यहाँ भर दीजिएगा यहाँ भर देगा, अपोजिट डायरेक्शन में स्टार्ट कीजिए ऐसे, मतलब तरीका है, तरीके से ही बनाना होता है। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी कहीं भी लिख देंगे और पांच इलेक्ट्रॉन भर गया, ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि फिर क्वांटम नंबर का लोचा हो जाता है, क्वांटम नंबर गलत हो जाएगा, फिर आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे इलेक्ट्रॉन है किस ऑर्बिटल में और कहाँ ओरिएंटेशन हो रहा है उसका। तो ये क्या हो गया, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डाला आपने, फिर एक इलेक्ट्रॉन डाला तो पांच हो गया ना, तीन दो पाँच, तो ये एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहा है। तो ऐसे ही भरा जाता है, यही है ऑर्बिटल वाइज और electronic configuration, नथिंग एल्स, और कुछ है नहीं इसमें, मेहनत ही नहीं है। उसी बस पहले एक आपको करना क्या है, इलेक्ट्रॉन पहले एक ही डायरेक्शन में भरना है, बच गया then pairing will be in opposite direction, बस खत्म कहानी हो गया। तो ये हो गया हुंड्स रूल का electronic configuration लिखने का ऑर्बिटल वाइज। अब आप, आप तीसरे नंबर पे आ गए, क्या है आपका थर्ड नंबर, क्या है हमारा, inert gas wise ना, इनर्ट, inert gas wise. तो इसमें कोई मेहनत नहीं है, देखिए इसमें सिर्फ समझिएगा कॉन्सेप्ट का खेल है इसमें। इसमें करना क्या है, सिर्फ जो आपका नियरेस्ट इनर्ट गैस है ना उससे कंपेयर करके लिखा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखिएगा, मान लीजिए कि हमें लिखना है, आ, मान लो अभी जैसे मैग्नीशियम का बार बार लिख रही हूँ, तो मैग्नीशियम का ट्वेल्व हुआ, तो ट्वेल्व के नियरेस्ट वाला कौन रहा होगा आपका इनर्ट गैस, नियन, नियन का दस होता है ना, तो आप ऐसे इसको लिख सकते हैं। देखिए पहले सिखा देती हूँ आपको कैसे किया जाता है। One S two, two S two, two P six और थ्री एस टू आपने लिखा। तो यहाँ तक जो आप देख रहे हैं ना, ये किसका है, नियन का है, क्योंकि नियन का कितना होता है, दस होता है। आप जानते हैं ना कि छः आपका इनर्ट गैस है, हीलियम है, नियन है, आर्गन है, क्रिप्टन है, जेनन है और रेडॉन है, है ना, छः है। तो सीक्वेंस में ही ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे ये नियन का दस होता है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, नियन लिख दिया, ऐसे लिख के थ्री एस टू लिख देंगे तो भी आपका सही है। कुछ बुक्स में आपको दिखता है नियन लिख के नीचे टेन लिख देता है और थ्री एस टू लिख देता है। इससे क्या आसानी हो जाती है कि आप समझ गए कि यहाँ तक दस इलेक्ट्रॉन था, दो इलेक्ट्रॉन ऐड हुआ तो बारह इलेक्ट्रॉन हो गया। तो किसी भी तरह से आप फॉलो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप देखें कैल्शियम का अभी लिखा था थोड़ी देर पहले ट्वेंटी था ना, तो वन एस देखिए कैसे लिख सकते हैं इसका, one S two, two S two, two P six. आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, आपको बस सिखाने के लिए, जैसे अभी आप वीडियो पे आए हैं सीखने के लिए तो सिखा रही हूँ सिर्फ आपको। तो यहाँ पे देखिए ये दस और छः अठारह हो गया और फोर एस टू होता है ना, तो ये अठारह किसका होता है, आर्गन का होता है, ठीक है। नियन का दस होता है, इसका थर्टी सिक्स, इसका फिफ्टी फोर, इसका एट्टी सिक्स होता है और ये टू। हाँ, तो यहाँ देखिए यहाँ पे ये क्या हो गया हमारा, तो ये हो गया मेरा लोग का आर्गन। तो आप इसको डायरेक्ट लिख सकते थे आर्गन अठारह फोर एस टू। इसी तरीके से आपको दिखेगा जितने भी ट्रांजिशन मेटल आपको दिखेंगे जनरली आपके पीरियोडिक टेबल के अंदर इसी का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इजीली और छोटे से जगह में भी लिखा जा सके। आर्गन अठारह Four S two three D one, इस तरीके का लिखा हुआ आप देखे हैं ना, आप लोगों ने देखा होगा। तो इसी तरीके से लिखता था कि मतलब पीरियोडिक टेबल में लिखना होता है ना, बड़ा बड़ा electronic configuration, ये तब फॉलो करना होता है। जैसे आप मान लीजिए बहुत, मान लीजिए फिर 86 है, 89 का लिखना है, तो उतना लंबा लिखने से बेहतर होता है कि हम लोग एक इनर्ट गैस को फॉलो कर लेते हैं, उसके बाद आगे का लिख देते हैं। तो ये सिर्फ सिखाने के लिए आपको इतना किया, इसमें कोई मेहनत नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपको कोई खा इससे परेशानी होगी, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आप इसको लिखना सीख गए। तो आप क्या करना, जैसे आपको होमवर्क दे देते हो, जैसे मान लो क्रोमियम का फिर से 24 का, तो कैसे लिखेंगे, फटाक से लिख दिया आर्गन 18 और four S one three D five, हो गया, बन गया इनर्ट गैस वाइज, इसी को कहते हैं, और कुछ नहीं है, नथिंग एल्स। तो यहाँ पे आपने और वाइट ये सीख लिया। अब आप समझिएगा, अब आपको सिखाती हूँ कि क्या, जैसे देखिए यहाँ पे जब आप कुछ भी लिखते हो, कुछ भी मान लो वन एस टू लिखा है ना, तो ये क्या है, ये है हमारा ऑर्बिट, ठीक है। ये ऊपर वाला क्या है, इलेक्ट्रॉन, और ये हमारा क्या है, सब सेल, कुछ भी हो सकता है, एस पी डी एफ कुछ भी। तो ये आपने समझ लिया कि ये जो लिखा जाता है कुछ सजाने के लिए नहीं लिखा जाता है, इन्फॉर्मेशन दिया गया आपको इतना सारा, ठीक है, सेल का इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। तो अब electronic configuration ऑफ आयंस भी यहाँ पे हम लोग देख लें ताकि कहीं भी हम लोग का कुछ छूटे नहीं। तो देखिए आयंस जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव आयन, पॉजिटिव आयन है ये, पॉजिटिव लिखा है मैंने इसे, और दूसरा निगेटिव आयन, यानी कटायन होता है और अनायन होता है। निगेटिव आयन, पॉजिटिव आयन मतलब इलेक्ट्रॉन का लॉस करने वाला Atom और ये इलेक्ट्रॉन को गेन करने वाला। तो देखिए सबसे पहले समझ लीजिए कि पॉजिटिव आयन का मतलब है कैसे बनेगा, by the loss of electron, by the loss of electron, है ना। तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनेगा, तो इलेक्ट्रॉन लॉस होगा कहाँ से, from outer most orbit, from outer most orbit, ठीक है, ध्यान रखिएगा आउटर मोस्ट ऑर्बिट से ही होता है, ठीक है। उसी तरह से निगेटिव आयन बनता है कैसे, by the gain of electron, by the gain of electron, ठीक है। अब आप ये समझेंगे कि गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, जब loss of electron from outer most orbit हुआ तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कहाँ होगा, आउटर मोस्ट ऑर्बिट में ही होगा। बात समझ गए। अब इसी के हिसाब से हम लोग कॉन्फ़िगरेशन एक दो लिख के देख लेंगे और हम लोगों का यहाँ पे electronic configuration पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद के वीडियो में मैं आपको electronic configuration से कैसे क्या क्या एप्लीकेशंस आप निकाल सकते हैं, क्या क्या इंफॉर्मेशंस निकाल सकते हैं, वो सिखाऊंगी, ठीक है। तो चलिए अभी देखते हैं आयन का ही।
तो देखिए मान लीजिए कि सोडियम प्लस है, तो सोडियम प्लस का मतलब है कि पहले तो सोडियम के पास ग्यारह इलेक्ट्रॉन था, इसने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन का लॉस कर दिया तो बनाया Na प्लस, यानी ग्यारह में से एक इलेक्ट्रॉन चला गया, दस इलेक्ट्रॉन बच गया, यही ना। तो देखिए क्या करेंगे हम लोग, लिखेंगे one S two, two S two, two P six, हो गया काम खत्म, क्योंकि आउटर मोस्ट में जो इलेक्ट्रॉन था वो तो चला गया बाहर, तो हमारा बच गया इतना ही, नियन जैसा हो गया क्योंकि दस हो गया, नियन का भी बताया था आपको कि दस होता है। उसी तरह से मान लीजिए कि फेरस है तो फेरस का ट्वेंटी सिक्स होता है। आप इसका जब कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, आर्गन अठारह, four S two, three D six लिखेंगे, लिखेंगे ना, अभी जस्ट बताया है ना आपको। देखिए यहाँ पे यूज भी होना शुरू हो गया। तो लेकिन जब एफ ई टू प्लस लिखना हो तो आपके आउटर मोस्ट से इलेक्ट्रॉन जाता है। अब यहीं पे समझिएगा, आपको समझना बहुत जरूरी है इसे। आउटर मोस्ट से इलेक्ट्रॉन जाता है तो आर्गन तो आप लिखेंगे, ठीक है। अब आप समझेंगे ये, आप लोग क्या करोगे, थ्री डी में से इलेक्ट्रॉन भगा दोगे बाहर, नहीं, थ्री डी सिक्स तो रह ही जाएगा, फोर एस से इलेक्ट्रॉन जाएगा, क्योंकि जो सबसे बड़ा ऑर्बिट होता है ना वही आउटर मोस्ट ऑर्बिट होता है, ठीक है। आउटर मोस्ट ऑर्बिट यही है, आउटर मोस्ट ऑर्बिट, यानी जो सबसे बड़ा लार्जेस्ट ऑर्बिट होता है वही आउटर मोस्ट होता है। ये ट्रिक भी है, आप लिख सकते हैं largest orbit is equal to outer most orbit, अपने दिमाग में फिट कर लीजिए इसे। तो यहाँ पे इससे पहले इलेक्ट्रॉन जाएगा, सीक्वेंस में आप सजा के लिखते हैं तब भी कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो फोर एस से पहले इलेक्ट्रॉन को बाहर कीजिएगा तब फिर थ्री डी में एंट्री आपका होता है। तो यहाँ पे ये हो गया। उसी तरह से मान लीजिए कि फास्फोरस ने तीन इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, पी थ्री फाइव बनाना है आपको, तो फास्फोरस ने तीन इलेक्ट्रॉन लिया, यानी कि पंद्रह पहले था, तीन ऐड हो गया, इक्वल्स टू अठारह हो गया। अब इस अठारह इलेक्ट्रॉन को आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो कैसे करेंगे, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, just like argon के जैसा हो गया। बात आ गई आपके समझ में। आप जैसे बनाते हैं, ऑक्सीजन के ऊपर क्या होता है, टू माइनस होता है, तो ऑक्सीजन का आठ होता है ना, इसने दो इलेक्ट्रॉन गेन किया, गेन किया मतलब ऐड हुआ, लॉस किया यानी कि माइनस हो गया, निकल गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, दस हो गया। तो इसका आप लिखेंगे one S two, two S two, two P six हो गया, नियन की तरह हो गया। तो कुल मिलाकर आपको सिर्फ इतना ही आयन में ध्यान रखना है कि पॉजिटिव और निगेटिव आयन किसे कहते हैं, क्या इलेक्ट्रॉन लॉस गेन होता है, कहाँ से इलेक्ट्रॉन आता है, कहाँ को इलेक्ट्रॉन जाता है, ये आपको देखना था। जैसे देखिए मैंने ये वाला जो लिखा है अठारह, तो जब पंद्रह रहा होगा, जब पंद्रह रहा होगा तो कैसा होगा configuration, one S two, two S two, two P six, three S two, यहाँ तक तो आपका बारह हो गया, थ्री पी थ्री, बारह तीन पंद्रह, तो ये ऐसा रहा होगा। अब जो तीन इलेक्ट्रॉन फास्फोरस ने लिया वो कहाँ गया, पी सिक्स में ही ना गया, पी में ही ना गया, तीन इलेक्ट्रॉन ऐड हो गया इसके अंदर। तो जो आउटर मोस्ट सेल है ना उसी में इलेक्ट्रॉन फिल, फिल भी होता है, उसी से इलेक्ट्रॉन बाहर भी जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे हम लोगों ने ओवरऑल जितना भी electronic configuration हो सकता था, पॉजिटिव आयन, निगेटिव आयन और एटम एलिमेंट जो भी, सब मैंने आपको बता दिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाक से लाइक कर दीजिए वीडियो को और शेयर कर लीजिए फटाक से अपने ग्रुप में। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक ले bye, thank you, take care, have a nice day बच्चों।